hansha guru vlog में आपो सबै लोग नक स्वागत छ। आपो सबै लोग स्वस्थ और मस्त होनेला। तो आज हम आ रहे हैं अपन गांव में बेलकोट में और यहाँ पिक्चर है शूटिंग चलनेर से। तो 20 तारीख बटी जो ऊनी वाल 20 तारीख से, लेकिन यह पहले यहाँ स्ट्रक्चर तैयार हो रहा और तुम देख सकता यो 10 दिन में तैयार कर रखी ही आज पाथर लगोण लग रहे तो हम तुमन वहीं जावे दिखुन ये बगल में खनियार ले से और हिंदी पिक्चर बनाने लग रहे, लेकिन पहाड़ी जो हमारे पहाड़ है uttarakhand है यहाँ पलायन रोजगार और यहाँ मूलभूत जो समस्या छन उन्हन लिबेर यो पिक्चर तैयार होनेर छ। और यो कापड़ी छन, कापड़ी जी छन, विनोद कापड़ी जी, पुराना थल उखाड़ाक हमारे बेड़नाग ब्लॉकक। तो बहुत बड़ी पिक्चर वो बड़ूनेर छन। तो हम लोग अखिल का देखून और जस जस पिक्चर अखिल का बढ़ेल वीकली हम तुमन बीच बीच में यो रिपोर्ट देते रहूँ। तो हमारे दगाड़ यो काम करूँ लग रहे तो इनन चले हम पूछून जो यहाँ काम करूँ लग रहे तो अखिल का हम तुमन दिखूनु स्ट्रक्चर के हिसाब तैयार हो रहा। यो छु समकुरा गाँव और यहाँ ले जो शूटिंग वाल छन एक मकान तो देखण लाग रहे तुम यो गुलाब कलर और ये में रोण लाग रहे तो समकुरा गांव। और यो जदुले हम तुमन दिखूण लाग रही हैं यो पूर बेलकोट से और 10 किलोमीटर परिधि में फैली से बेलकोट गांव, तो बहुत बड़ी। तो तुमन हम दिखुनु कि कस तरीका ले नील 10 दिन में यो तैयार कर रखी और पिक्चर शूटिंग ही। और यो चौपातों के एरिया छे, चौपात और गहिला। और यहाँ बड़ी तुम देखण लग रहे गिरजाघर दिखी रो चर्च, तो बहुत सुंदर। और पुर चारों ओर तुम देख सकता यो शालू जंगल से सल्याणी और शालू का शालू पेड़ देख सकता तुम। ये 10-15 दिन में ये तैयार कर रखी है। और अपना दगाड़ी लाकड़ छाज तुम दिखाने लगने ला खोई वाल दरवाजा और खिड़की और यो गोठ बड़ा रखी और यो बाट से और यो पुराना घर से इल्ले और जो थोड़ा हालत खस्ती से, लेकिन ये के लिए रिपेयर कराने लग रहे हैं। और कुछ क्योंकि पलायन के मद्देनजर ये कहीं दिखून दिखूनेर छन, तो यही प्रकार का रोल यो। तो काम लगातार चल लो और देख सकता तुम ये 10 दिन में तैयार कर रखी। और ये शर्मा जी सन और ये करोड़ लग रहे हैं, तो बहुत बड़ी। और जस जस पिक्चर 20 तारीख बटी शूटिंग स्टार्ट होने से तो हम अखिल का तुमन दिखून। और ये एक हम साइड है तो समीणो हिस्से से अब तुमन हम साइड हिस्से दिखून कि कस बड़ा रखी नहीं। और ये बात है भतरले दिखून है कस के काम चल लो।
यो बहुण लाग रहा साइड बड़ी सब पलाई पलाई लगवा रहा यो और भतर इन्हें लीप लैब बेर बहुत बड़ी बड़ा रखी। देख सकता तुम नहीं बिल्कुल दस दिन में यो तैयार कर रखी और बहुत बड़ी। तो भतरक लिए हम तुमन हिस्सो दिखुनु कि हम खिड़की बैठ यो बैठ जो खुटकूण बड़ा रखी न तो इ बैठ जाबेर हम भतर दिखुनु तुमन की कस कै प्रकार बड़ा रखी और बहुत बड़ी सीट बड़ा रखी। ये ऊपर हम कह सकनु क्योंकि कम समय में और ये का तैयार कर रखी और भतर लीप घसबेर और यो बहुत बड़ी बर्नेर और पहाड़ी कल्चर का और शर्मा जी बहुण लाग रहे देख सकता तुम। भतर के हिसाब है लिप लिप बेर पलाई लगा रखी लेकिन लिप बेर अंदाज न हो रही कि यो भ्यार बेटी पलाई छन् ये में फिर और तैले पलाई छन्। और हमारा काम करनी आज ब्याल तक यो सब पूरा जनेर से और जदू बचौल फिर भूली हो और चल है काम। यहाँ बड़ी यो देखा रहो और बहुत बड़ी। और हम यो पिक्चर जो डायरेक्टर छन् विनोद कापड़ी जी छन् पुराणथल उखाड़ाक और हमारे क्षेत्रक छन्। तो बहुत खुशी हूँ जब वो देशा विभिन्न हिस्सन में रहबेरले हमारे गांव बारे में सोचनन और हमारा पलायना बारे में हमारा रोजगारा बारे में यहाँ शिक्षा संस्कृति के अपन पिक्चरा माध्यम उन लोगन के दिखुनन तो उन्हन बहुत बहुत बधाई और तसी के ऊँ तरक्की करते रहो। और हम लोगन जो पहाड़ाक छ उन्हन क्या न क्या ये चीज़ ऊँ दिखुण कोशिश करनन लोगन के कि जय वील पहाड़ बटी थोड़ा पलायन कम हो, यहाँ रोजगार व्यवस्था हो, शिक्षा स्वास्थ्य सड़क मूलभूत जो सुविधा छन् ऊ यहाँ लोगन के मिलो। और तई में यो पिक्चर बनाउन लाग रहा तो विनोद कापड़ी जी बहुत बहुत धन्यवाद और उनार पूरी टीम के हम धन्यवाद दिनु। यो भीत काटा रहन भीत जो पाथरा तेल में लगाई जाल ये मेल में माट खींची जाल ये मेल में फिर पाथर का सेट करी जाल। तो यो भीताक स्पेशलिस्ट छन् तब इन्होंने दी रखी काम की भीत ब्याह का तक ओके करण क्या कि जो छत छ उके ब्याल तक ओके रखण छ। देख सकता तुम सब काम जो छ युद्ध स्तर में चल लो और 20 तारीख बटी शूटिंग स्टार्ट छ। जो ले लोग इतना नजीक छन् देखणी आ सकता और पत्ता लग जाल। तो देख सकता तुम कदू बड़ी बहु लाग रहा। धन सिंह कार्की जी हन हमार बुजुर्ग छन, अस्सी साल उम्र है गई इनार। और इले हमार दगाड़ यहाँ हमिल को हिटो और यहाँ देखियाला क्योंकि शूटिंग ही यहाँ जो स्ट्रक्चर सु तैयार करी जा रहो। तो धंधा और सब बढ़िया पिक्चर देखनी है यहाँ आला पे शूटिंग में। तो यो बड़ी बात है हमारे गांव का हमारे इलाका का विनोद कापड़ी जी ऊ ये कहें ऊ डायरेक्टर सन ऊ पूरे क्षेत्र में घुमाण लाग रहे हन और लोकेशन ढूंढण लाग रहे हन। तो तुमन बड़ी लागनी होल पछड़न नेला तुम थोड़ थोड़ पहली देखी हुई होल।
फिर पहचानेंगे।
हाँ ये ठीक से ठीक से। और सब बढ़िया? तो आ कदू दिन ज्ञानी नन यहाँ बणून बणून।
बहुत टाइम हो गया साहब।
अच्छा।
हाँ।
पाँच दिन में तैयार कर रखी बोलते।
हाँ हाँ इसमें तो बहुत ये लगे हैं या या।
तो जो विनोद कापड़ी जी हनु कहाँ ब्याह
और नोएडा में।
अच्छा आज यहाँ आ रहे ना ये टाइम में?
ओ नहीं अभी आएँगे वो ऊपर होंगे।
अच्छा घूमने जा रहे हैं।
नहीं नहीं वो किसी बेस से गए होंगे ना।
अच्छा अच्छा।
आई वो ना रे ये आने वाले हैं अभी और बम्बई से कुछ कलाकार ना।
अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
तो रहने की रहने की व्यवस्था है खाने की व्यवस्था है फिर हर एक प्रॉब्लम है ना।
अच्छा। अच्छा।
फिर
तिमीले बम्बई हा छलन या घर हा?
ना मो खड़ा गए
अच्छा। हल्द्वानी पण ले लेना त्या मतलब।
नहीं नहीं कहीं नहीं हूँ साहब।
तो तुम्हारे लिए क्या रोल होल भाई यहाँ?
अब आ, मेरा ऐसे ही घूम रहा हूँ मैं ये।
ठीक है ठीक से।
देख रहा हूँ कहाँ क्या हो रहा है।
बहुत बड़ी।
जन्नी जन्नी पीरियड।
अच्छा।
जन्नी पीरियड बेबा हमारे
तो कैस जस पिक्चर बनाउने सनी?
ये है साहब अच्छा है पिक्चर अच्छी बन रही है ये बन जाएगी तो बहुत अच्छी है पूरा उत्तरांचल के लिए अच्छी है पूरा uttarakhand के लिए।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
हाँ इसमें पूरा uttarakhand की जितने भी समस्याएँ हैं कैसे है कैसे पलायन हो रहा है क्या हो रहा है रोड नहीं आ रहे हैं डॉक्टर नहीं है हाँ जगह जगह ज़मीन जो है बंजर पड़ी हुई है और घर घर जो ये पाथर आथर सब टोटम रान हैं तुम्हारे समकुर बिलकोट में चावत है तो हैं सब पलायन कर रहे हैं लोग इस बेस पर ये पिक्चर बन रही है।
हाँ। हम्म। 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 बन रही है।
ये इंडिविजुअल पिक्चर नहीं है।
अच्छा।
हाँ एक लिए नहीं है सबके लिए है सबकी समस्या।
समस्या।
हाँ
तो बहुत बड़ी बात करी तुम्हें कि यहाँ समस्या
हाँ पूरी समस्या। अब आपके पास तो है सब कुछ।
कह ली।
हाँ प्लीज़ आप नाराज़ नहीं होना पांडे जी।
हाँ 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 हाँ।
अब जो नीचे हैं गुदेरे में उनके पास क्या है?
हाँ।
ये बुढ़िया बीमार हो जाती है कहीं कोई ये बुढ़ा गिर जाता है ये औरत पेड़ से गिर जाती है तो उसके लाने के लिए रोड में कितनी परेशानी है गाँव में गाँव
हाँ। हम्म। हम्म। बहुत परेशानी से। गाँव पर ले उतने लड़के नहीं मिल पाते हैं तो डोली ले पकड़नी न मिलन।
हाँ फिर डोली ने भगवान न करे कोई एक्सपायर हो जाएगा तो फिर धान लगोण वेद का आज या हैं तब पुजौण आप तीर्थ में हाँ।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो ये समस्या जो है ये पूरा समस्या का जो ये है ये ये, ये पिक्चर बन रही है।
बहुत बढ़िया।
ये हिंदी है कुमाऊनी मतलब पूरा ये समस्या गांव की समस्या इंडिविजुअल की समस्या बेरोजगार की समस्या हैं फिर
हम्म। जो कापड़ी जी छन वो यहाँ का ब्याह उखड़ा।
क्या वो प्रताप सिंह कापड़ी को जानते होंगे आप?
हाँ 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 हाँ।
वो ना नात ब्याह हाँ नाती ठहरे हुए।
अच्छा। अरे बहुत बढ़िया। ये और भी कई पिक्चर इन्होंने बनाई बना रखी बना तो आज यहाँ आर्यन अपने इलाके में अपने घर की साइड है यहाँ की समस्या का लीबेर ये पिक्चर बनाने लग रहे
हाँ बनाए हैं हाँ इलाके में ये ये समस्या यहाँ भी कुछ हो जाए मेरे से मतलब इनका मतलब ये हाँ हाँ फिर।
बहुत बढ़िया अच्छी सोच ठहरी है। हाँ बहुत बढ़िया।
भला हो जाए, भला, गाँव का भला, बुड्ढों का भला।
हाँ। हम्म।
अब एक आदमी तो ठीक है, पेट भर गया, बस सोया रहा, अपने खुरखुराटे लेता रहा हाँ अगला क्या करेगा?
हम्म। हम्म। हम्म।
और खासकर इसमें बेरोजगार, ये जो है जिसका रोज हट में है, चार लड़के बैठ गए, कहीं उल्टा सीधा काम ये है वो है तो इनकी समस्या कहीं हर एक चीज़ का है इसमें।
हम्म। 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 चलो बहुत बहुत धन्यवाद कापड़ी जी। और हमारे साथ ये बम्बई से हैं जो इस काम को देख रहे हैं, तो ये कापड़ी जी को, विनोद कापड़ी जी को काफ़ी नज़दीक से जानते हैं, उनके साथ काफ़ी काम किया है। सर आप बताओ तो आप कितने दिनों से यहाँ पर हैं और किस उससे बन रहा है ये पिक्चर बना रहे हैं कापड़ी जी इस पहाड़ को लेकर?
देखिए मुझे मुझे हो गई लगभग यहाँ पे बीस दिन, है ना?
बीस दिन। हम्म।
बीस दिन में हम लोगों ने लोकेशंस भी रैकी की, सर्च की, फाइनल की।
हम्म। हम्म। हम्म।
और सबसे बड़ी बात है इसमें पूरे uttarakhand के ही सब एक्टर्स हैं, वो ख़ास तौर से कुमाऊँ के।
अच्छा, बहुत बढ़िया।
कोई ऐसा नॉन एक्टर नहीं है जिसको आप कहेंगे अरे इसको तो हमने उस फिल्म में देखा था।
अच्छा।
उनको ट्रेन करने का काम ये मेरी जिम्मेदारी है।
बहुत बढ़िया।
तो ये जो चाचा जी हमारे, ये उसमें मेन रोल कर रहे हैं।
हाँ। अरे बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
और अभी एक चाची आ रही है हमारी, वो गांव की है।
हाँ हाँ।
उनकी सर्च हमने कैसी की, एक लंबी कहानी है।
अच्छा।
रास्ता चलते हुए शाम के वक्त घास रख के सर पे जा रही थी, तो वो इसमें लीडिंग कैरेक्टर हैं ये दोनों, मतलब इन्हीं के जीवन की कहानी है।
अरे बहुत बढ़िया। कहानी है, बहुत बढ़िया।
इनके जीवन की क्या मतलब, गांव में जो एक बुजुर्ग हैं वो कैसे जीवन यापन कर रहे हैं।
हाँ।
लोग छोड़ के चले गए, गांव में लोग रहने वाले नहीं हैं, मगर ये लोग इसीलिए नहीं जाते क्योंकि हम यहाँ पैदा हुए हैं, हम नहीं जाएंगे अपने इस हिमालय को छोड़ के, जिसने हमारी रक्षा की, जिसने हमें पाला पोसा बड़ा किया।
हाँ। पैदा नहीं जाएंगे छोड़ के, रक्षा के।
उनकी गलती थोड़ी थी पहाड़ में बसना।
हाँ हाँ।
पहले यहाँ ऐसी कोई मजबूरियाँ थोड़ी थी लोगों की, मगर इतनी खूबसूरत सब कुछ, खेती बाड़ी होती थी, प्रॉस्पेरिटी थी, लोग काम धंधा था लोगों के पास, नौकरियां फौज में थी, सरकारी स्कूलों में थी, सब जगह मतलब सब साधन थे, है ना।
हम्म। सब कुछ था। हम्म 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 हम्म। सब साधन थे। हाँ।
खेती बाड़ी सब होती थी। अब खेती भी धीरे धीरे कम होती गई,
हम्म।
बेरोजगारी होती गई, जिसके कारण क्या हुआ, युवा सारे पलायन कर गए।
होती गई, पलायन कर गए।
बचे तो वो बुजुर्ग गांव में, या तो जो रिटायर्ड हैं, है ना, या वो टीचर जो रिटायर्ड हैं।
हाँ। रिटायर्ड है। हाँ। रिटायर्ड है।
अब रिटायर्ड लोग बचे हैं गांव में, आपको नौजवान देखने में गांव में बहुत कम मिलेंगे, है ना।
ना के बराबर, ना के बराबर।
और दंपत्ति मिलेंगे आपको वही बुजुर्ग अस्सी साल के, पचहत्तर साल के।
बुजुर्ग, बस बस।
ये अब इनको जो समस्या होती है, जैसे वो बता रहे थे बीमार हुआ कोई, उनको ले जाने लाने, लाने वाले कौन।
हम्म। हम्म हम्म। बहुत मुश्किल है।
और कहानी बड़ी डिफरेंट है इस फिल्म की, देखेंगे तो आप, और बहुत ही सेंसिटिव कहानी, संवेदनशील कहानी है।
हम्म। मजा आए, बहुत संवेदनशील,
मतलब ये देखने वाले को एक बार सोचने पर मजबूर करेगी। और वो ये तय मैं अभी कह रहा हूँ, इस फिल्म को देखने के बाद
मजबूर करेगी। हाँ हाँ हाँ।
लोग, लोगों के पास शब्द नहीं होंगे बोलने के लिए, रोएंगे लोग
सब हाँ, बहुत अच्छी स्क्रिप्ट इन्होंने तैयार की है।
जी।
तो आपका
तो मेरा काम इसमें क्रिएटिव डायरेक्टर के रूप में है, और कास्टिंग और एक्टिंग ये डिपार्टमेंट।
अच्छा। हाँ एक्टिंग ठीक है ठीक है सर।
और विनोद जी के साथ मैंने और भी फ़िल्मों में काम किया है।
अच्छा
उनकी इस फ़िल्म में एक फ़िल्म में मैंने एक्ट भी किया था मिस टनकपुर हाजिर हो।
अच्छा
ओमपुरी अन्नू कपूर संजय मिश्रा रवि किशन बड़े एक्टर्स थे और बड़ी फ़िल्म थी।
अच्छा। बहुत बहुत बढ़िया सर।
तो भी एक ऐसे ही विषय पे थी एक अनछुआ विषय।
अच्छा।
तो वैसा ही एक विषय ये है कई सालों से इनके जहन में था ये चार पाँच साल पुरानी घटना है जब इनके दिमाग में एक कहानी आई।
घटना है। कहानी आई।
साकार अब हो रही है ये ऊपर वाले की कृपा से आप लोगों के साथ।
नहीं नहीं बस आप यहाँ पर आए आपने कई पिक्चरों में काम किया है और इस पहाड़ की जो दर्द को आप इस पिक्चर के माध्यम से आ, लोगों को दिखाओगे तो काफ़ी अच्छी लगेगी। तो हम लोगों से भी आग्रह करेंगे जैसे ये पिक्चर तैयार होगी और जैसे रिलीज़ होगी आप तक ये पहुँच जाएगा।
बिल्कुल।
ज़रूर अपने थिएटर पे जाके इस पिक्चर को ज़रूर देखें। और ये बहुत ही अच्छा लोकेशन है और हमारे गाँव का और सामने बिल्कुल चंद्राकार हिमालय यहाँ से दिखता है, नवंबर दिसंबर में अन्नपूर्णा यहाँ से दिखता है, चौखंबा यहाँ से दिखता है, नंदा देवी यहाँ से दिखता है,
हाँ शुभम। हाँ बात हुई आपकी? अच्छा मैंने तो उनसे बात की तो वो कह रहे कि हमने उनको बता दिया है कि बीस बात नहीं हमने उनको बोला
पंचाचूली बिल्कुल साफ और बद्रीनाथ तक के हिम शिखर यहाँ से दिखाई देते हैं। तो बहुत ही सुंदर बेलकोट एक अपने आप में बहुत बड़ा गांव है, कई वर्ग जाति के लोग यहाँ पर रहते हैं रहते हैं और बहुत प्यार मोहब्बत से रहते हैं।
बीस मतलब क्या
और कम से कम 10 से 12 किलोमीटर की परिधि पर ये गांव पूरा फैला हुआ है और यहाँ पर अभी तैयारी चल रही है। हमारे साथ धन सिंह कार्की जी भी है और हम भी उनको लेके आए हैं और एक बार समझने की कोशिश की हम लोगों ने भी कि आखिरकार गांव में हमारे जो कापड़ी जी है उनका बहुत बहुत हम तहे दिल से उनका धन्यवाद करते हैं कि उन्होंने अपने इस गांव को, इस इलाके को, नहीं तो कई हमारे इस क्षेत्र के लोग देश के विभिन्न हिस्सों में काम कर रहे हैं, उसके बावजूद भी ऐसा कोई कार्य नहीं कर पाते। लेकिन कुछ ऐसे बंदे होते हैं टॉप टेन के जो अपने लोगों के लिए काम करते हैं, लोगों के लिए जीना चाहते हैं, तो हम उनको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। तो हमारी यो ये वीडियो आपको कैसी लगी, यदि अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। तब तक हमें इजाज़त दें, नमस्कार।